बस्तर के जगदरपुर इस्तित प्रिदर्शनी इंद्रागंधी स्टेडियम का वीडियो बड़ी तेजी से वाइरल हुआ था। दरसल साथ करोड से ज़्यादा की लागस से इसका नर्माण किया गया है जिसका लोकारपंड मुख्मंत्री भूपेश वगेल ने भेट मुलाकात की दौरान किया था। इसमें बारिश का पानी भर गया है और पानी ग्रास मेट के नीचे जमा हो गया है। वही नेता प्रतपक संजय पान्डे ने कहा कि जिस गास को वेलजियम का बताया जा रहा है वो चायना एस्ट्रोटर्फ गास है। इस पूरे मामले में निगम और प्रिशाशन ने जम कर व्रेश्ट अचार किया है। अब यह स्ट्रोटर्फ गुबारा बन गया। आप सब लोग ने देखा है कि इस प्रकार से अपने आप प्रकृति ने फ्रश्टाचार का उजागर किया है। पांच छे टेंडर किये गए। टेंडर में ऐसे ऐसे नियम डाले गए जिससे कोई भी आम आम जो ठेकेदार है वो टेंडर में पार्टिसिपेट नहीं कर पाए। जब तक इनके मन पसंद का आदमी टेंडर में भाग नहीं लिया दिल्ली की जो कमपनी है। चतिजगड़ के सारे भागीदारों को नियम के तहत बाहर कर दिया गया। ग्राउंड के विसे में मुझे सही जानकारी तो नहीं था जिसे आप लोगों के माध्यम से मुझे पता चला है। उसमें जो भी ठेकेदार ने ये काम किया है। उसके उपर बिल्कुल मैं भी जाकर वहां पर विजिट में देखूं की की वहां किस तरीके से जो काम हुआ है उसमें बहुत चती हुई है तो उसमें जो भी ठेकेदार होगा उसके प्रमकारवाही करवारी की पुरी कोशिस करें।